Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं नीलम। आज हम बनाएंगे diwali special khasta mathri जो हम मैदा से बनाएंगे। और इसकी विशेषता ये है कि ये मठरी एक महीने तक आप स्टोर करके रख लीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। चलिए इस रेसिपी को देखते हैं किस तरह से बनाया जाता है। तो सबसे पहले मैंने 400 ग्राम मैदा ली है। आप किसी कप से, कटोरी से या ग्लास से भी माप कर ले सकते हैं। तो अभी हम इसमें सबसे पहले एक छोटी चम्मच कलौंजी डालेंगे। कलौंजी जो होती है वो प्याज का बीज होता है, ऑनियन सीड। और इसके बाद एक छोटी चम्मच भर के हम इसमें अजवाइन डालेंगे। तो अजवाइन को हम इस तरह से मसल के डालेंगे, इससे इसकी खुशबू बहुत ज़्यादा आएगी। तो चलिए डाल देते हैं दोनों। इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद के अनुसार। वैसे भी नमकीन चीज़ों में नमक थोड़ा सा तेज़ अच्छा लगता है, तो मैं हल्का सा इसमें तेज़ डालूंगी ताकि हम चाय के साथ भी खाएं तो ये बहुत स्वादिष्ट लगे। और इसको अभी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि नमक और अजवाइन, कलौंजी सब आपस में मिक्स हो जाए। इसके बाद में हम इसमें लगाएंगे मोइन। तो इसमें तेल का मोइन देना है। जो ख-, मठरी है उसमें तेल का मोइन ही अच्छा लगता है। तो ये 400 ग्राम मैदा है तो 100 ग्राम इसमें ऑयल जाएगा। तो ये इसका माप है। जैसे आप एक कप मैदा लेंगे ना, तो उसी कप के माप से 1/4 कप ऑयल जाएगा। तो ये मैंने इसमें ऑयल डाला है और अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हमें पता कैसे चलेगा कि मोइन अच्छे से लग गया है कि नहीं, मतलब अलग ही पता चल जाता है कि हाँ भाई मैदा में मोइन अच्छे से लग गया है। तो मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले जो बचा हुआ ऑयल था वो मैं इसमें मिक्स कर देती हूँ। तो ये पूरा 100 ग्राम तेल मैंने मिक्स कर दिया है इसमें। तो जो, अ, मोइन है वो बहुत परफेक्ट लगना चाहिए, तो ही हमारे बहुत खस्ता बनेंगे मठरी। तो देखिए अभी मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ और फिर हम इसकी इस तरह से मुट्ठी बनाकर देखेंगे। तो देखिए इस तरह से लड्डू जैसा बन जाना चाहिए। तो मोइन एकदम परफेक्ट लग गया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और एक टाइट डो लगाएंगे। मतलब पूरी से भी टाइट डो, जितना टाइट डो लगेगा उतनी ही मठरी खस्ता बनेगी। तो इसको थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गूंथते जाइए। तो ये देखिए मैंने कितना टाइट डो लगाया है इसका।
इसको बहुत ज़्यादा मसल मसल के चिकना नहीं करना है, इसको इसी तरह से हमको छोड़ देना है। और रेस्ट मैं इसको बिल्कुल भी नहीं दूंगी, रेस्ट देने से ये हल्का सा गीला हो जाता है, फिर मठरी का जो टेक्सचर है वो ख़राब हो जाता है। तो मैं तुरंत ही बना लूँगी। अब इसको मैं लंबाई में मैंने लॉग बना लिया था और इसको मैं छोटे-छोटे पोर्शन में डिवाइड कर देती हूँ इस तरह से। और इसका रफली एक गोला बना लेते हैं। हमको बहुत ज़्यादा एकदम गोल गोला नहीं बनाना है, रफली बना लेना है इस तरह से। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए मठरी बनाना शुरू करते हैं। रोलिंग बोर्ड पर हम इसको रखेंगे और इसकी एक मोटी सी रोटी बनाएंगे। तो बहुत मोटी सी बनाना है इस तरह से। तो ये देखिए, और अब हम इसका शेप देने के लिए एक चौकोर हम इसको शेप दे देंगे इस तरह से, ताकि जो मठरी है वो सब एक सी कटेंगी और देखने में भी काफ़ी अच्छी लगेगी। तो देखिए मैंने इतना मोटा बना लिया है, इतना मोटा ही इसको हमको बनाना है। और अब हम इसकी चाकू से मठरी हम इसकी काट लेंगे। तो इस तरह से आप काटते जाइए। तो देखिए, तो इस तरह से मैं काट लूँगी। और आड़े में भी मैंने काट लिया है। तो छोटी-छोटी मठरी बनाई है, आप लंबी बड़ी कैसी भी चाहिए तो बना सकते हैं, लेकिन दिवाली पर स्पेशल इतनी छोटी-छोटी मैं बनाती हूँ हमेशा। तो इसको अलग-अलग कर लो, बहुत इजीली अलग-अलग हो जाती है। आपने एक बात नोटिस की होगी कि जब हमने रोटी बनाई थी मोटी वाली, तो उसमें हमने सूखा आटा तेल कुछ भी नहीं लगाया था, क्योंकि हमने इतना परफेक्ट मोइन दिया है कि और कड़क आटा गूंदा है ना, तो अपने आप ही बन रही है। तो इस तरह से मैं सारी मठरी को बना लूँगी और अब इसको डीप फ्राई करेंगे। तो मैंने कढ़ाई में बहुत अच्छा खासा ऑयल ले लिया है, थोड़ा सा मैदा डालकर देखेंगे, देखिए हल्के बबल के साथ उड़ गया है। गैस को करेंगे स्लो, क्योंकि ये जो मठरी है वो स्लो फ्लेम पर सिकेगी। फ्लेम को बिल्कुल भी हाई नहीं करना है आपको। और इस तरह से हम मठरी को डालते जाएंगे। बहुत संभाल के डालिए, ऑयल बहुत ज़्यादा भरा हुआ है। और इस तरह से जो बची हुई है वो भी डाल देंगे। वैसे बनी तो बहुत सारी है, हम इसको कई बैच में सेकेंगे। तो जितनी आती है उतनी डाल दीजिए और अभी थोड़ी देर के लिए इनको ऐसे ही रहने दीजिए। तो जब ये हल्की सी सीख जाएगी, देखिए कितनी फूल भी गई है ना ये, तो जब ये हल्की सी सीख जाएगी तब हम इसको चला देंगे।
तो देखिए साइज़ में कितनी फूली है ये। और इस तरह से आपको हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक इनको मठरी को सेक लेना है। तो इस तरह से हम इसको उलटते पलटते हुए हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे। बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है और गैस स्लो करके सेकिए। अगर आप हाई फ्लेम पे सेकेंगे तो ऊपर से सीख जाएगी, अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो देखिए कितना अच्छा एक कलर आ गया है, हल्का सा गोल्डन ब्राउन आया है। तो अब मैं इसको ऑयल में से निकाल लेती हूँ। आप चाहे तो किसी किचन टॉवल या फिर टिश्यू पेपर पे भी निकाल सकते हैं। तेल अच्छे से निकाल देना है इसका। ये देखिए इस तरह से हम इसको निकाल लेंगे। तो सारी मठरी मैंने इस तरह से बना ली है। अब मैं आपको एक प्लेट में निकाल कर दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी थी, झटपट से बन जाती है। और हम जब इसको एयर टाइट कंटेनर में भरेंगे भरेंगे तो पूरा ठंडा करने के बाद भरेंगे, इस बात का ध्यान रखिए, गरम बिल्कुल भी नहीं भरना है। एक उठाकर दिखाती हूँ, देखिए कितनी अच्छी बनी है ना, एक लेयर सी आई है इसमें। ये देखिए क्रैक्स पड़ते हैं ना, तो मतलब बहुत सॉफ्ट बनी है ये। ये देखिए, और इसको अभी मैं तोड़ के दिखाऊंगी। बिल्कुल हल्के हाथों से ही दबाया और तुरंत टूट गई है ये। तो कैसी लगी रेसिपी comment करके बताइए, अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। बहुत टेस्टी बनती है, खाने में बेहद स्वादिष्ट होती है। तो अब मैं आपसे मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.